हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? तो गाइस आप सभी लोगों को कार्तिक मास की बहुत सारी शुभकामनाएँ। ये महीना बहुत ही पावन महीना होता है। जो कुछ इस महीने में हम करते हैं वो हमें रिटर्न में ज़रूर वापस मिलता है। अच्छे काम करते हैं तो अच्छा मिलता है, अगर गलत करते हैं तो गलत भी हमें वापस मिलता है। तो ये महीना बहुत ही पावन महीना है। तो गाइस चलो आ, मैं आपको आज बताऊंगी, आपके जो भी सवाल हैं उनके सारे जवाब दूंगी। तो वीडियो में बिल्कुल आप लोग कंटिन्यू बने रहना और बिल्कुल भी स्किप करके मत देखना, क्योंकि आ, आप लोगों के काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे थे कार्तिक मास के ऊपर। तो मैंने कहा चलो आज मैं आपको जवाब देती हूँ। तो बस मॉर्निंग में उठकर फ्रेश वगैरह हो ली हूँ। तो चलो मैं अभी लगा रही हूँ मशीन में कपड़े। अभी ना टाइम हो रहा है फाइव फाइव एंड क्लॉक हो रहा था, क्योंकि मैं उठती हूँ ना तो फोर फिफ्टी पे उठ जाती हूँ, पर उठते से ही हम वीडियो बनाना स्टार्ट नहीं कर देते हैं, थोड़ा सा टाइम लगता है। तो चलो मैंने कहा आज ब्लॉग स्टार्ट करती हूँ मॉर्निंग से ही। तो मैं नहा रही हूँ कार्तिक महीना जो कि, और अभी थोड़ा सा जैसे ही दीपावली के एक दो दिन पहले, एक दो दिन पहले नहीं, एक तारीख से मैं चार बजे उठना स्टार्ट कर दूंगी, क्योंकि थोड़ा सा काम बढ़ जाएगा मेरे लिए। क्यों बाहर धुलाई करूंगी अच्छे से। अभी तो क्या मैं सिर्फ पानी छिड़क देती हूँ, फिर रंगोली बनाना स्टार्ट करूंगी, तो उन चीज़ों में मुझे ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो मैं आप लोगों के सवाल सवालों के जवाब ना दे पाऊँ। तो मैंने कहा चलो आज मैं ये ब्लॉग शूट करती हूँ। तो यहाँ पे कल ना कपड़े मेरे रखे रह गए थे बाथरूम में ही, सर्फ में भीगे हुए। तो मैंने कहा चलो सुबह उठ के सबसे पहले यही काम करती हूँ। तब तक मशीन में पानी भर रहा है, तब तक मैंने यहाँ पे पोछा गीला कर लिया है। झाड़ू तो लगा दी थी मैंने, कपड़े से ही झाड़ दिया था मंदिर। तो यहाँ पे मैं पोछा लगा ले रही हूँ और यहाँ लगाने के बाद में पोछा फिर लगाती हूँ उधर मंदिर, सॉरी मंदिर में नहीं, तुलसा जी के पास में, जहाँ मैं पूजा करती हूँ। कार्तिक माह की गीता वगैरह पढ़ती हूँ, जो भी पढ़ती हूँ आगे मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो अभी देख सकते हैं अंधेरा कितना ज़्यादा है। तो गाइस यहाँ मैं अपनी चाय लेकर आ गई हूँ, पानी लेकर आ गई हूँ और नीचे के जो झाड़ू वगैरह सारा कुछ लगा के आ गई हूँ। वैसे मैं चाय नहीं पीती हूँ, पर पापा जी मम्मी जी उठ जाते हैं तो उस दिन मैं बना देती हूँ उनके लिए। तो मैं कहती हूँ चलो साथ में मैं भी पी लेती हूँ। तो चलो फटाफट से चाय पीकर चलती हूँ नहाने के लिए। तो गाइस यहाँ मैं नहा कर आ गई हूँ और जिस दिन ब्लॉग बनाती हूँ ना तो पाँच दस मिनट मेरा थोड़ा सा लेट हो जाता है, क्योंकि कैमरे को भी बार बार सेट करना पड़ता है, नहीं तो फटाफट से मैं अपनी पूजा में ही लग जाती हूँ। तो यहाँ ना नहाने के बाद में एक काम मैं ज़रूर करती हूँ, जो मेरी डे क्रीम है एमवे की, एटीट्यूड की, वो मैं ज़रूर लगाती हूँ क्योंकि बहुत अच्छी क्रीम है जिसमें सनस्क्रीन भी है, तो वो मैंने अप्लाई कर ली है। और एक बस लिप ग्लॉस, क्योंकि ठंड का मौसम आ चुका है तो ऊँट वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा फटने लगते हैं। तो यहाँ मैं दिन देख सकते हैं निकल आया है। वैसे मैं अंधेरे में ही करती हूँ पूजा, आज थोड़ा सा लेट हो गया है, चलो कोई नहीं। तो गाइस मेरी पूजा यहाँ स्टार्ट हो गई है तुलसी मैया की। तो यहाँ मैं सिंदूर चावल नहीं चढ़ाते हैं, चावल और शालिग्राम भी वहीं पे रखे हुए हैं, तो बस सिंदूर वगैरह चढ़ा दूँगी। यहाँ पर जो भोले बाबा हैं इनको अष्टगंध चावल चढ़ा दूंगी। और देखो सब भगवान को ना अलग अलग चीज़ चढ़ाते हैं, जैसे केले के पेड़ पे हम हल्दी का टीका लगाते हैं, तो ऐसे ही हर भगवान को अलग अलग चीज़ें चढ़ाई जाती हैं। अनिक ना कुछ पूछ रहे थे मेरे से, तो मैं उनसे कह रही हूँ मुझे पूजा कर लेने दो, उसके बाद ही मैं तुमसे बात करूँगी। और यहाँ पे मैं अपना दीपक वगैरह लगा के लेके आ गई हूँ और एक दीपक मैं लगाती हूँ यहाँ पर, आंवले को भी लगाती हूँ जो कि साइड में रखा हुआ आप लोगों ने कई बार देखा है, अभी आगे भी दिखाऊंगी आपको। आंवलों आंवला के पेड़ में मैं दीपक लगाती हूँ, मंदिर जाती हूँ तो मंदिर में भी लगा कर आती हूँ। आप हो सके जितना कार्तिक माह में आप जितना दीपदान कर सकें उतना करना चाहिए, ये बहुत अच्छा महीना होता है। तो यहाँ मैं अपनी जो श्रीमद् भागवत गीता है इसका पाठ कर रही हूँ। तो आज ना मेरा चौथा अध्याय है और उठना स्टार्ट तो मैंने अपने मायके से ही कर दिया था और यहाँ मैं गीता पढ़ना मैंने यहाँ से स्टार्ट किया है। आप कभी भी गीता पढ़ोगे ना तो आपको बड़ा सुकून मिलेगा, बड़ी मन को शांति मिलती है। तो गाइस किसी ने पूछा था आप कार्तिक माह में प्याज लहसुन खा लेते हो, तो मैं आपको बताऊं, <laughs> मैं अपनी फैमिली को जैसे श्राद्धों में मैं नहीं बनाती हूँ, अभी गणेश चतुर्थी आई थी तब मैंने प्याज का यूज़ नहीं करा था। बहुत सारे ऐसे फेस्टिवल आते हैं जो दस पंद्रह दिन मैं प्याज लहसुन घर में यूज़ नहीं कर सकती हूँ, पर मैं एक महीना बहुत ज़्यादा होता है तो इसलिए मैं नहीं कर पाई इस बार परहेज प्याज लहसुन का। और फिर मैं अपने लिए कहाँ अलग बनाती सब्जी, तो इसलिए मैं इस बार नहीं कर पा रही हूँ, प्याज लहसुन वगैरह खा रही हूँ। लहसुन तो ज़्यादातर नहीं खाती हूँ, अवॉइड करती हूँ, पर प्याज तो सब्जी में पड़ जाता है तो थोड़ा बहुत चल जाता है। तो यहाँ पे बच्चों के लिए मैं दूध लेकर आ गई हूँ और साथ में मैं अपने लिए भी दूध लेकर आई हूँ कि सुबह सुबह एक गिलास दूध ले लो ना प्रोटीन पाउडर के साथ में, तो बड़ा अच्छा लगता है। और दस ग्यारह बजे तक अगर भी अगर आप भूखे रह लो ना तो चल जाता है। तो यहाँ ना प्लांट्स मेरे सूख गए थे तो इनमें पानी डाल रही हूँ। जो आपको ग्रीन ग्रीन दिख रहा है ना पत्ती वाला, ये जब मैं घर गई थी ना तो ये बड़ा मैं हरा भरा छोड़ के गई थी, तो ये थोड़ा सा सूख गया। तो मुझे ये मेरा बड़ा फेवरेट प्लांट है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। बरसात में ये बहुत अच्छा हो गया था अभी। तो बस अब जो कपड़े हैं वो मैं ले चलती हूँ ऊपर डालने के लिए। बच्चों को भी दूध वगैरह सारा कुछ दे दिया है। और ऊपर ना पापा जी पेंट कर रहे हैं, तो मैं ऊपर देख रही थी कि खड़े हैं क्या, तो सिर पे तो पल्ला करना ही पड़ता है।
तो गाइस मैं <laughs> जब भी छत पे आती हूँ ना तो गमलों को ज़रूर इधर उधर करती रहती हूँ, प्लांट को इधर से उधर, इधर से उधर। तो यहाँ भी मुझे एक प्लांट थोड़ा सा अनव्यवस्थित लगा तो मैंने इसको उधर कर दिया और थोड़ा सा गमलों में स्पेस कर दिया क्योंकि बड़े चिपके चिपके लग रहे थे। तो फटाफट से मैं यहाँ पर कपड़े डाल देती हूँ, बच्चों के लिए मैंने पढ़ने के लिए बिठाला है और अभी मुझे सोफ़ा वगैरह ये सारी चीज़ें भी झटकनी है नीचे चल के। बच्चे पढ़ रहे हैं, जब इनकी पढ़ाई ख़त्म हो जाएगी तो मैं फिर इनको नहलाऊँगी। और अभी ना नीचे <laughs> नीचे भी जाना है, नीचे मम्मी जी पता नहीं क्या कर रही हैं, कुछ नहीं पता मुझे अभी। और बहुत परेशान कर देती हैं ना कभी-कभी <laughs> मम्मी जी, हँसी भी आती है पर पीछे पड़ जाती हैं किसी भी काम के। और ना मुझे आज बहुत थकान हो रही थी, आप लोग मेरे फेस देख के समझ जाओगे कि मुझे ना थकान हो रही है बहुत ज़्यादा। ऐसा लगता है ना कभी-कभी कि जैसे बॉडी में से किसी ने ताकत को निचोड़ लिया, कुछ शरीर में है ही नहीं। तो कभी-कभी मुझे ऐसा ही फील होता है। अभी तो मेरे अंदर काफ़ी ज़्यादा विटामिन्स की कमी भी हो रही है, तो वो भी मैं सप्लीमेंट ले रही हूँ और खाने पीने का भी ध्यान रख रही हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं कुछ नहीं खा रही हूँ, दूध भी बराबर से ले रही हूँ। और बस अब हस्बैंड जी आने वाले हैं तो बस वो थोड़ी ज़्यादा ही मेरी केयर करते हैं। देखो मैं खुद से ना अपना ध्यान इतना नहीं रख पाती हूँ, वो जूस भी निकाल के दे देते हैं और काफ़ी ज़्यादा मेरा वो ध्यान रखते हैं। तो अभी जैसे मेरे ऊपर ना ज़्यादा लोड रहता है तो वो हमेशा मेरा ध्यान रखते हैं, हर चीज़ मुझे टाइम पे खाने पीने का याद दिलाते रहते हैं। तो मिस मैं उनको बहुत कर रही हूँ।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आप लोगों को कार्तिक के बारे में जानकारी कैसी लगी? देखो जो मैं करती हूँ ना वो ही आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ। तो बच्चे मेरे अभी इस वक्त ऊपर पढ़ रहे हैं और उनको दूध वगैरह नाश्ता सारा कुछ दे दिया, ऊपर का सारा काम करके आ गई हूँ अभी नीचे। और मम्मी जी मेरे प्राण खा रही थी कि <laughs> फ्रिज साफ़ कर ले गौरी, क्योंकि मेरे घर की ना पूरे पूरे घर की सफाई हो चुकी है, बस फ्रिज बचा हुआ था तो बस मैं वो क्लीन कर रही हूँ। जब तक मैं पाठ वूट कर रही थी, ऊपर पूजा कर रही थी। तो चलो दिखाती हूँ। मम्मी जी ने सारा फ्रिज से सामान निकाल के बाहर कर दिया है, इसको मुझे अभी क्लीन करना है क्योंकि उनको बड़ा टेंशन थी गौरी फ्रिज कि मम्मी जी अब दो तीन दिन कुछ भी मत बोलना, क्योंकि मेरी आंखें भी आप लोगों को बता रही होंगी मैं थक रही हूँ बहुत ज़्यादा। और बस अब ये अब फ्रिज बचा है, ऊपर से लेके स्टोर रूम तक सारा कुछ क्लीन है, सारे बेड शीट चादरें सब कुछ धुली हूँ, कुछ भी काम नहीं है। जब पतिदेव जी आएंगे तो बस उनके कपड़े वगैरह रहेंगे, बस वो ही धुलना रहेगा और कुछ भी काम नहीं, बस फ्रिज साफ़ करना है। सारा घर चमाचम हो रहा है। चलो दिखा देती हूँ आपको आगे सोफे का काम।
सोफे अभी बन रहे हैं, ऐसे बन गए हैं और अभी पूरा काम हुआ नहीं है, लकड़ी का काम हुआ है बस। तो ना गाइस अभी जो आएगा कारपेंटर और जो गद्दी वगैरह लगाने, बस वो काम बाकी रह गया है और लकड़ी का सारा काम हो गया है। बड़ी डस्ट हो रही थी और बहुत ही धूल धूल हो रही थी सब जगह। तो चलो मैं फटाफट से फ्रिज साफ़ कर लेती हूँ। टाइम अभी कुछ दस बज गए हैं, साढ़े दस होने वाले हैं।
तो गाइस यहाँ आप लोग फ्रिज की हालत देख सकते हैं, क्योंकि ये एक महीने से मैं क्लीन नहीं कर पाई थी। ऊपर ऊपर से बस झटक ले रही थी, बस डीप क्लीन नहीं हो पाया था। डीप क्लीनिंग आप लोग समझते होंगे, बिल्कुल बारीकी से सफाई की जाती, तो आज उसी तरीके से सफाई हो रही है। और मेरी सासू माँ ने सारा सामान पहले ही निकाल के बाहर रख दिया था कि आज तो गौरी को ये करना ही पड़ेगा, क्योंकि मैं दो तीन दिन से टाल रही थी, क्योंकि घर में काम इतना हो जा रहा था और मैं थक रही थी। पर मम्मी जी ये था कि बस ये बचा है गौरी आखिरी काम, बस ये कर लो, क्योंकि हमारे घर में अब कुछ भी नहीं बचा, सारा घर पूरा क्लीन हो चुका है, किचन भी, स्टोर रूम भी, सारा कुछ क्लीन हो गया, बस ये फ्रिज बचा था। तो चलो आज इसका भी नंबर लग गया है। तो मैं इसको ना अभी खूब अच्छे तरीके से क्लीन करूँगी। तो सबसे पहले तो मैं ले रही हूँ यहाँ पे नींबू और मीठा सोडा, इससे खूब रगड़ के साफ़ करूँगी। जितने दाग धब्बे होते हैं ना वो सारे निकल जाते हैं इससे। और साबुन की जगह मुझे लगता है यही यूज़ करना ज़्यादा अच्छा रहता है। तो हमेशा मैं ना सर्फ वगैरह या विम बार का यूज़ नहीं करती हूँ, हमेशा उस इसी का ही यूज़ करती हूँ। अभी आप लोग देखोगे बिल्कुल भी साइड मैंने अभी लगाया तो बिल्कुल भी जो दाग थे वो निकल गए हैं। और तुरंत ही मैं इसको एक गीले कपड़े से पोंछ लूँगी, क्योंकि फ्रिज में कभी भी ना पानी वगैरह ना डालें तो ज़्यादा अच्छा है, फ्रिज लंबे चलते हैं। इस फ्रिज को भी कम से कम आठ से नौ साल हो गए होंगे, और इतना <laughs> मुझे याद नहीं है क्लियर, पर हाँ सात से आठ साल हो गए होंगे इस फ्रिज को। तो फटाफट से मैं इसको भी क्लीन कर लेती हूँ। क्लीन करने के बाद फिर मैं आपको पूरा दिखाती हूँ। तो चलो मैं आपको दिखाती हूँ अब कैसा लग रहा है फ्रिज। तो ऊपर वाला कैबिनेट में दिखाती हूँ आपको रिफ्रिजरेटर का। तो ये वाला साफ़ हो गया है, पूरा क्लीन कर दिया है मैंने। अब दिखाती हूँ नीचे वाला। देख सकते हैं यहाँ पर जो ये आ, मैं ये जो बिछाती हूँ सीट, तो ये भी पूरी क्लीन कर ली थी, पहले ये धोके डाले आए थे छत पे, तो ये भी पूरा क्लीन हो गया है। अब बस ना सामान रखना बाकी है, जैसे सब्जी वगैरह मैंने सारी बाहर कर दी थी, तो अब बस वो सामान रखना बाकी। तो फटाफट से मैं पहले ना खाना बना लेती हूँ। खाने में आज मैं बना रही हूँ मूँग की दाल की बड़ी, और जो कि बहुत जल्दी बन जाती हैं, क्योंकि आप लोगों को भी पता है सबके घरों में सफाई चल रही है और सफाई करते करते ही हालत ख़राब हो जाती है। तो खाने में लगता है कुछ ऐसा बनाए जो बहुत जल्दी बन जाए। तो ये मूंग की दाल की बड़ी हैं तो बहुत जल्दी ये गल भी जाती हैं, बहुत जल्दी बन जाती है। तो यहाँ मैंने हरी मिर्च और राई जीरा डाल दिया है, थोड़ी सी हींग डाल दूँगी। अब इसमें ना मैंने डायरेक्ट ही बड़ी अभी मैंने सेकी नहीं है, तो इसी में ही मैं सेक लूँगी। तो बस मैं इसी में ही सेक लूँगी, ज़्यादा देर नहीं लगती। ये इतनी जल्दी सिक जाती हैं बड़ी कि मैं आपको क्या बताऊँ, बिल्कुल गैस को ना स्लो आंच पे ही रखना पड़ता है और बहुत जल्दी ये अभी सिक जाएंगी।
तो गाइस मैंने इसमें आलू डाल दिए हैं। आलू ज़्यादा मैंने नहीं काटे थे, दो ही आलू काटे थे। तो गाइस आज का ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना और जाते जाते ना एक लाइक ज़रूर देना। तो आज मैं ना चने की रोटी बना रही हूँ। चना चना मम्मी जी ने पिसाया है गेहूँ में, तो उसी की इसीलिए फूल नहीं रही हैं। तो गाइस आप लोगों को ब्लॉग आज का कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना और जाते जाते ना एक लाइक ज़रूर देना। आप लोग चैनल को बिल्कुल भी सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, एक सब्सक्राइब और आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और कहीं ना कहीं मुझे आगे प्रेरित करता है कि मैं आगे ब्लॉग्स बनाऊं और आप लोगों के साथ में शेयर करूं। तो गाइस ब्लॉग बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो इसलिए प्लीज़ आप लोग मुझे सपोर्ट करें। आप लोगों के सपोर्ट के बगैर कुछ भी नहीं हूँ मैं। आप लोगों के प्यार, प्यार के लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। Thank you so much.